हेलो फ्रेंड्स, मैं विजया आज आपसे money plant के बारे में बात करूंगी कि ये किस प्रकार इतनी गर्मी में भी बड़ी ही आसानी से लगाया जा सकता है। दोस्तों, कहा जाता है कि ये प्लांट good luck और उन्नति साथ लाता है। Fensui और vaastu के अनुसार money plant के बहुत सारे फायदे हैं। NASA ने भी approved किया है कि यह हवा को प्योरीफाई करता है। इसको हमेशा कंप्यूटर, टीवी और वाईफाई राउटर के पास लगाना चाहिए। vaastu एक्सपर्ट कहते हैं ये पॉजिटिव एनर्जी लेकर आता है, इसलिए money plant को हमेशा घर के अंदर ही लगाएं। यह सभी बाधाओं को दूर करता है और घर में खुशहाली लाता है। दोस्तों, अब हम cutting की बात करते हैं। cutting आप बहुत बड़ी ना लें, 5-6 इंच की cutting पर्याप्त है लगाने के लिए, नहीं तो वो ख़राब हो जाएगी। जो भी cutting लें उसमें देखें एरियल रूट्स जो ब्राउन कलर की दिख रही हैं ये अच्छे से इसमें डेवलप हो। cutting को लेने के बाद आप उसकी जो नीचे की लीव्स हैं उसको ज़रूर काट दीजिएगा। इसके बाद आप एरियल रूट के पास से एक इसमें कट लगाएंगे, क्योंकि यही हिस्सा जो है वो सॉइल के अंदर जाएगा और नीचे की लीफ अगर लगी रहेगी तो उसमें सड़ने की संभावना है उसको। ये देखिए, इस तरह से काट दीजिएगा लेकर के, और इसी तरह से इसकी नीचे की पत्ती भी काट लीजिए। अब इसके बाद हम सॉइल तैयार करेंगे। सॉइल जो है ये साधारण गार्डन की सॉइल है, इसमें जो है रेत की मात्रा ज़्यादा मिली हुई है। इसको पानी डाल के थोड़ा सा हमने मुलायम बना लिया है। इसमें आप cutting को लगा दीजिए आराम से, कम से कम 1 इंच हिस्सा रूट की तरफ से अंदर जाना चाहिए। ये देखिए, इसको भी लगाइए। लगाने के बाद आप इसमें पानी दे दीजिए और यह ध्यान रखिएगा ये 7-8 दिन धूप पर बिल्कुल ना जाए, नहीं तो grow जो पत्तियां हैं वो जल सकती हैं। अब हम आपको दूसरा हाथ हल्के हाथों से दबा जरूर दीजिएगा इसको। इसके बाद हम ये बॉटल में लगाना बता रहे हैं आपको। इसमें लगाने के लिए आपको प्लांट की नीचे की रूट सभी लीफ सारी हटा देनी है, नहीं तो ये लीफ सड़ सकती हैं। आपके पास दोस्तों कोई भी अगर शो वाले पेबल्स हैं या कलरफुल स्टोन्स हैं वो आप इसमें डाल सकती हैं, बहुत सुंदर लगेगा। और बाद में जब रूट जमेगी तो वो उसी के अंदर ही जमती रहेगी, जिससे प्लांट आपका मजबूत रहेगा। इसके बाद हमने ढक्कन में ये होल बना करके कोई भी इसमें रस्सी या कुछ लटका लगा दीजिए और इसको आप हैंगिंग भी बना सकते हैं, कहीं भी लटका दीजिए, बहुत सुंदर लगेगा। ये दोस्तों सबसे आसान तरीका है। जहाँ कहीं भी प्लांट लगा हो आप वहाँ से मिट्टी भरकर पॉट अपना ले जाएं, उस मदर प्लांट से एक लता बिना काटे हुए अपने पॉट में लगा दें।
दोस्तों, अपने पॉट में पानी ज़रूर देते रहें, थोड़ी सी मिट्टी भी ऊपर डाल दें, तभी तभी उसकी रूट जमेगी। 10-15 दिन तक उस प्लांट की रूट जो है वो आपके पॉट में जम जाएगी। फिर आप उसको आराम से मदर प्लांट से काट करके काट सकते हैं। ये सबसे आसान तरीका है, बस आपको अपना पॉट ही वहाँ पर रखना होगा। दोस्तों, आपको मेरा प्रोग्राम कैसा लगा? अपना और अपनी प्रकृति का ध्यान रखिएगा, अधिक से अधिक पेड़ लगाइएगा।